कहानी की शुरुआत में हम समुद्र में एक बोट को देखते हैं, जिस पर से कुछ वर्कर समुद्र में केमिकल डाल रहे होते हैं। तभी इन सभी वर्करों के बॉस के पास उसके हेड का फोन आता है, जो उससे पूछते हैं, सब कुछ ठीक चल रहा है ना, तुम सभी को कोई देखा तो नहीं ऐसा करते हुए? जिस पर वो अपने हेड से कहता है, सब कुछ ठीक चल रहा है, हमें कोई भी नहीं देख सकता क्योंकि हम शहर से 500 किलोमीटर दूरी पर यह काम कर रहे हैं, लेकिन हम सभी के कुछ दूरी पर एक छोटा सा आइलैंड है जहाँ पर कोई भी नहीं रहता। ये बात सुन हेड कॉल को कट कर देता है। इसके बाद इन सभी वर्करों का बॉस अपने गर्लफ्रेंड के साथ इंजॉय करने लगता है और सारे वर्कर अपना काम कर रहे होते हैं। तभी इन सभी के बोट से कोई बड़ी चीज टकराती है जिससे पूरा बोट ही हिल जाता है। ये देख बॉस सभी वर्करों से कहता है, देखो हमारे बोट से क्या चीज टकराई है। उसी वक्त हम पानी में एक बड़े से खतरनाक स्नेक को देखते हैं जो इन सभी के बोट के नीचे होता है। तभी स्नेक बोट पर आता है। ये देख सारे वर्कर डर जाते हैं, लेकिन स्नेक एक ही बार में पूरे वर्करों को मारकर बोट को खत्म कर देता है, जिससे बॉस और उसकी गर्लफ्रेंड पानी में गिर जाते हैं और यहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, पर तभी स्नेक आ जाता है और लड़की को एक ही बार में मार देता है। ये देख बॉस डर जाता है और आइलैंड की तरफ जाने की कोशिश करता है, पर तभी स्नेक पानी के अंदर से निकलता है और उसे खड़ा ही निकल जाता है। इसके बाद हम एक जू में एक छोटी सी लड़की को देखते हैं जिसका नाम अय्यन होता है, जो जू में एक गोरिल्ले को देख रही होती है। तभी अय्यन के फादर आते हैं जिनका नाम लियांग होता है, जो अपनी बेटी से पूछता है तुम क्या ड्रॉ कर रही हो। ये बात सुन अय्यन कुछ भी नहीं बोलती और वहाँ से आगे चली जाती है। दरअसल लियांग और उसके वाइफ का रिलेशनशिप अच्छा नहीं चल रहा होता है, इसलिए अय्यन बचपन से ही बहुत कम बोलती है और हमेशा शांत रहती है। इसके बाद लियांग के फादर अपने गोरिल्ले के पास जाते हैं उसे खाना देने के लिए। इसके बाद वो और भी एनिमल को खाना देने के लिए जाते हैं। तभी हम अय्यन को देखते हैं जो गोरिल्ला के पिंजड़े के पास जाकर उसका ड्राइंग बना रही होती है। तभी गोरिल्ला अय्यन को पिंजड़े के पास देखकर बहुत गुस्सा हो जाता है और पिंजड़े को हिलाने लगता है। उसी वक्त गोरिल्ले के पास लियांग आता है जो अय्यन को पिंजड़े से दूर करके गोरिल्ला से कहता है शांत हो जाओ, ये मेरी बेटी है। लेकिन गोरिल्ला शांत नहीं होता। तभी गोरिल्ला के ऊपर जू के मालिक का आदमी फायर करके उसे बेहोश कर देता है। ये देख लियांग उससे कहता है तुमने मेरे गोरिल्ला के ऊपर शूट क्यों किया, मैं उसे शांत कर रहा था ना। ये बोल लियांग उसे मारने के लिए जाता है, पर तभी वहाँ पर लियांग का फ्रेंड आ जाता है जिसका नाम वोंग होता है, जो लियांग को शांत करता है। उसी वक्त वहाँ पर जू का मालिक आ जाता है जिसका नाम मिस्टर वू होता है, जिसे देख वोंग अपने बॉस से कहता है मेरे दोस्त से गलती हो गई, प्लीज उसे माफ कर दो। ये बात सुन मिस्टर वू लियांग से कहते हैं तुम्हारे बेटी को भी गोरिल्ले से बहुत लगाव है, इसे दूर रखो। ये बोल मिस्टर वू वहाँ से चले जाते हैं। जू के मालिक के जाने के बाद लियांग का फ्रेंड उससे कहता है तुम पागल हो गए थे कि उसके आदमी को मारने वाले थे, अगर उसे ये पता चलता तो वो तुम्हें यहाँ से निकाल देता, मैं तुम्हें बहुत मेहनत से यहाँ पर जॉब दिलाया हूँ। तभी लियांग के वाइफ का फोन आता है जो उससे कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को अपने साथ लेकर जाने की। ये बात सुन लियांग अपने वाइफ से कहता है मैं उसका पिता हूँ, क्या मैं उसे अपने साथ कहीं ले जा भी नहीं सकता? जिस पर वो कहती है तुम पिता का फर्ज नहीं जानते, अगर तुम जानते तो अय्यन को बचपन में तुम छोड़कर नहीं गए होते। ये बोल वो फोन को कट कर देती है। इसके बाद सब मिस्टर वू के बिग शिप पर जाने के लिए जाते हैं तो रास्ते में वोंग लियांग के बेटी को हंसाने की कोशिश करता है पर वो नहीं हंसती। ये देख लियांग वोंग को एक टॉय देता है अपने बेटी को देने के लिए जो वो सुपर मार्केट से लाया होता है। जब वोंग अय्यन को टॉय देता है तो वो टॉय को लेकर रख देती है और लियांग ये देख रहा होता है। तभी वोंग अयन से कहता है, आज हम लोग कहीं घूमने चल रहे हैं जहाँ पर तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा। ये बात सुन अयन हेडफोन लगा लेती है। इसके बाद हम मिस्टर वू के बड़े से शिप को देखते हैं जहाँ पर उनके सारे पैसेंजर्स बहुत इंजॉय कर रहे होते हैं, क्योंकि वोंग इन सभी पैसेंजर्स को इंटरनेशनल ट्रिप पर ले जा रहे होते हैं। तभी हम शिप में एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम मिस लियो होता है, जो व्लॉगिंग कर रही होती है अपने फ्रेंड्स को दिखाने के लिए। और उसी जगह हम वोंग और अयन को देखते हैं जो दोनों मिस लियो को देख रहे होते हैं। तभी हम इस बड़े से शिप के नीचे ढेर सारे छोटे छोटे स्नेक को देखते हैं जो शिप के टरबाइन से चिपक रहे होते हैं। इसके बाद हम मिस्टर वू को देखते हैं जिनके पास शिप का कैप्टन आता है और मिस्टर वू से कहता है, शिप के टरबाइन में कोई खराबी आ गई है जिससे हम आपके लोगों को और सामान को कुछ दिन लेट पहुंचा पाएंगे। ये बात सुन मिस्टर वू गुस्सा हो जाते हैं और शिप के कैप्टन से कहते हैं, अगर मेरा काम स्लो हुआ तो मैं तुम्हारे लोगों को और तुम्हें हमेशा के लिए खत्म कर दूंगा। ये बात सुन दूसरा कैप्टन कहता है, शांत हो जाइए मिस्टर वू, ये छोटी सी दिक्कत है, हम इसे जल्दी रिपेयर करके ठीक कर देंगे और हम वहाँ पर फुल स्पीड से चलेंगे। दूसरी तरफ हम वोंग को देखते हैं जो अयन को हंसना सिखा रहा होता है। उसी वक्त सभी लोग न्यूज में देखते हैं जहाँ पर न्यूज रिपोर्टर बताती है, समुद्र में ज्यादा गंदगी फैलाने से समुद्र में रहने वाली मछलियां मर रही हैं और किनारे पे आकर सड़ रही हैं। तभी हम शिप में एक कपल को देखते हैं जो बहुत खुश होते हैं क्योंकि वो पहली बार कहीं बाहर घूमने के लिए जा रहे होते हैं। तभी लेडी का हस्बैंड अपने होने वाले बच्चे के लिए शूज लाया होता है और अपने वाइफ को दिखाता है। ये देख उसकी वाइफ बहुत खुश हो जाती है। दूसरी तरफ हम वोंग को देखते हैं जो अयन से कहता है, तुम खाना खाओ, मैं बस कुछ देर में आ रहा हूँ। इसके बाद हम लियांग को देखते हैं जो सारे एनिमल्स को चेक कर रहा होता है। चेक करने के बाद वो अयन के पास जाता है। तभी हम गोरिल्ला के पिंजड़े के पास ढेर सारे स्नेक को देखते हैं जो नीचे से ऊपर आ रहे होते हैं। फिर हम वोंग को देखते हैं जो मिस लियू के पास जाता है जहाँ पर वो शिप में वीआईपी रूम बुक कर रही होती है, लेकिन रूम नहीं बुक हो पाता जिससे वो बहुत परेशान होती है। तभी वोंग लड़की से कहता है, क्या तुम्हें मेरी हेल्प चाहिए? जिस पर मिस लियू वोंग से कहती, तुम हो कौन? तब वोंग उससे बोलता है, मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए यहाँ पर आया हूँ। ये सुन मिस लियू कहती है, मुझे तुम्हारी हेल्प नहीं चाहिए। दरअसल वोंग मिस लियू को अपना गर्लफ्रेंड बनाना चाहता है, पर तभी वोंग के पास एक लेडी आती है जो उसे पकड़ लेती है। ये देख वोंग डर जाता है और कहता है, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई है। तभी मिस लियू वोंग से कहती है, लगता है ये तुम्हारी वाइफ है। ये बात सुन उसे बहुत अजीब लगता है और कहता है, मैं इस बूढ़ी औरत से थोड़ी न शादी करूंगा। तभी वहाँ पर इस लेडी का हस्बैंड आता है और वोंग से कहता है, माफ कर देना, मेरे वाइफ का याददाश्त चला गया है, जिससे वो किसी को भी अपना पति मान लेती है। इसके बाद हम अयन को देखते हैं जो कुछ फल को लेकर गोरिल्ले के पास जाती है उसे खिलाने के लिए। तभी ऊपर लियांग आता है जो अयन को खोजने लगता है। उसी दौरान लियांग के पास उसकी वाइफ का फोन आता है जो अयन के बारे में पूछती है, तो लियांग उसे बताता है वो ठीक है, बहुत इंजॉय कर रही है। तभी शिप किसी चीज से टकराती है जिससे सारे लोग डर जाते हैं। उसी वक्त हम शिप के कैप्टन को देखते हैं जो अपने क्रू मेंबर से पूछते हैं तो वो बताता है, लगता है शिप किसी बड़े पत्थर से टकराई है। ये बात सुन सारे शिप के क्रू मेंबर शिप को चेक करने के लिए जाते हैं। दरअसल मिस्टर वू जब शिप को फास्ट लेकर जाने को कहते हैं तो शिप के कैप्टन जहाज को उस आइलैंड की तरफ से लेकर जाते हैं जिसे हम मूवी की शुरुआत में देखे थे, और इस आइलैंड पे बहुत सारे स्नेक होते हैं। इसके बाद हम शिप में लियांग को देखते हैं जो अपनी बेटी को ढूंढ रहा होता है लेकिन वो नहीं मिलती। जब वो उसके कमरे में जाकर देखता है तो उसे अयन का ड्रॉइंग कॉपी मिलता है। तभी हम अयन को देखते हैं जो गोरिल्ले के पास जाकर उसे फल देती है खाने के लिए, जिससे गोरिल्ला उसका फ्रेंड बन पाए। दूसरी तरफ हम एक लड़की को देखते हैं जो नहा रही होती है। तभी लड़की के ऊपर एक स्नेक गिरता है। ये देख वो डर जाती है और तुरंत बाथरूम से बाहर निकलती है और वोंग से कहती है बाथरूम में बहुत सारे स्नेक हैं। इसके बाद हम शिप में सारे पैसेंजर्स को देखते हैं जो इधर उधर भाग रहे होते हैं क्योंकि ये बहुत सारे स्नेक शिप के अंदर आ गए होते हैं जो सभी लोग को काटने लगते हैं। तभी हम शिप के कैप्टन और सारे क्रू मेंबर को देखते हैं जो ये देख परेशान हो जाते हैं और तुरंत शिप के क्रू मेंबर पैसेंजर्स को शांत कराने के लिए जाते हैं और शिप के कैप्टन अलर्ट बटन को चालू करके सभी से कहते हैं, सभी पैसेंजर शांत हो जाए अगर आप लोग घर जाना चाहते हैं तो। लेकिन तभी हम शिप में ढेर सारे स्नेक को देखते हैं जो सभी पैसेंजर्स को काट कर मार रहे होते हैं। उसी वक्त हम लियांग को देखते हैं जो शिप में अयन को ढूंढकर परेशान हो जाता है और वोंग को कॉल करता है, लेकिन वो फोन को नहीं उठाता है। पर तभी लियांग शीशे में एक बड़े से स्नेक को देखता है जो शीशे को तोड़कर रूम में आने की कोशिश करता है। ये देख लियांग डरकर वहीं गिर जाता है और तुरंत कमरे से बाहर निकलता है। दूसरी तरफ हम गोरिल्ले को देखते हैं जो पिंजड़े को तोड़कर बाहर निकलना चाहता है क्योंकि उसके पैरों में ढेर सारे स्नेक काट रहे होते हैं। ये देख अयन डर जाती है। इसके बाद हम मिस्टर वू को देखते हैं जो शिप के कैप्टन से कहते हैं, इतना स्नेक कैसे आ रहे हैं। ये सुन कैप्टन बताता है, ये स्नेक पास के आइलैंड से आ रहे हैं। ये बात सुन सब अपनी जान बचाने के लिए सेफ्टी रूम की तरफ जाते हैं, पर तभी जायंट स्नेक इन सभी के सामने आ जाता है जिसे देख सब डर जाते हैं और उससे बचने के लिए यहाँ से भागने लगते हैं। लेकिन स्नेक मिस्टर वू के एक आदमी को पकड़ लेता है और उसे मार देता है। इसके बाद हम सभी पैसेंजर्स को देखते हैं जो अपनी जान बचाने के लिए शिप के ऊपर वाले फ्लोर पर जा रहे होते हैं और शिप के कैप्टन सभी लोग को सेफ्टी रूम में लेकर जाते हैं और दरवाजे को बंद कर देते हैं। मगर बाहर अब तीन लोग बच गए होते हैं, लेकिन तभी स्नेक आता है और तीनों को एक ही बार में मार देता है। ये देख सभी लोग डर जाते हैं क्योंकि स्नेक उन सभी को बहुत बुरी तरह से मारा होता है। तभी लियांग वोंग को देखकर उसके पास जाता है और उससे पूछता है, मेरी बेटी कहाँ पर है। इस पर वो बोलता है, मुझे नहीं पता, मैंने सोचा कि वो तुम्हारे साथ है। ये बात सुन लियांग बहुत गुस्सा हो जाता है। तभी स्नेक सेफ्टी रूम में आने की कोशिश करता है पर नहीं आ पाता। ये देख सभी लोग शांत हो जाते हैं और उन्हें लगता है कि हम बच गए। तभी एक आदमी जो बायोलॉजी प्रोफेसर होता है वो सभी से बताता है, ये स्नेक दूसरे आइलैंड से आ रहे हैं जो बहुत जहरीले हैं। ये बात सुन मिस्टर वो शिप के कैप्टन से कहते हैं, जल्दी रेस्क्यू टीम को कांटेक्ट करके यहाँ पर बुलाओ। पर तभी लियांग को कैमरे में अयन दिखती है जो गोरिल्ले के पिंजड़े के पास खड़ी होती है। ये देख लियांग बहुत परेशान हो जाता है और वोंग उसे शांत करता है और कहता है, तुम्हारे बेटी को कुछ भी नहीं होगा। लेकिन लियांग वोंग की बातें नहीं सुनता और वो अपने बेटी को बचाने के लिए सेफ्टी रूम से जाने की कोशिश करता है। ये देख सब उसे पकड़ लेते हैं और बाहर नहीं जाने देते। तभी वो लियांग से कहता है, तुम मरना चाहते हो क्या स्नेक से? अगर तुम सेफ्टी रूम से बाहर निकले तो स्नेक यहाँ पर आकर हम सभी को मार सकता है, इसलिए हम तुम्हें बाहर नहीं जाने देंगे। ये बात सुन सभी पैसेंजर्स लियांग से कहते हैं, हम मरना नहीं चाहते, प्लीज सेफ्टी रूम को मत खोलो। तभी लियांग सभी से कहता है, प्लीज मुझे यहाँ से जाने दो, मुझे अपने बेटी को बचाना है। लेकिन तभी लेडी का हस्बैंड लियांग से कहता है, शांत हो जाओ, हम मिलकर कोई रास्ता सोचते हैं। ये बात सुन वोंग कहता है, अगर हम लेट हो जाएंगे तो स्नेक अयन को मार देगा। तभी वहाँ पर स्नेक आ जाता है और वो फिर से सेफ्टी रूम को हिट करने लगता है। ये देख सभी लोग शांत हो जाते हैं, लेकिन लियांग इसका फायदा उठाकर वो सेफ्टी रूम से बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ हम गोरिल्ले को देखते हैं जो बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गया होता है क्योंकि अब वो पहले से बहुत ही बड़ा हो गया होता है स्नेक के काटने की वजह से। तभी हम गोरिल्ले के फेस को देखते हैं जिसकी आंखें बहुत लाल होती हैं। ये देख अयन डर जाती है और पिंजड़े से दूर होकर रोने लगती है। लेकिन अब गोरिल्ला पिंजड़े से बाहर निकलने की कोशिश करता है पर वो पिंजड़े को तोड़ नहीं पाता। दूसरी तरफ हम लियांग को देखते हैं जो अयन के पास जा रहा होता है। तभी लियांग को रास्ते में वो स्नेक दिखता है जो वहाँ से जा रहा था। ये देख लियांग डर कर छिप जाता है। स्नेक के जाने के बाद जब वो नीचे जाने के लिए जाता है तभी लियांग के सामने स्नेक आ जाता है, जिसे देख लियांग डर कर वहाँ से भागता है। लेकिन वो स्नेक से तेज नहीं भाग पाता और स्नेक उसे मारने वाला होता है, पर तभी वो फ्लोर से नीचे गिर जाता है, जिससे लियांग स्नेक से बच जाता है और तुरंत अयन को लेने के लिए नीचे जाता है। पर तभी लियांग को अयन की रोने की आवाज सुनाई देती है। उसकी आवाज सुनकर लियांग एक वैन के पीछे जाता है जहाँ पर वो खड़ी होकर रो रही होती है। अयन लियांग को देख उसे पकड़ लेती है और रोने लगती है। ये देख लियांग उससे कहता है, शांत हो जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। और दोनों यहाँ से जाने के लिए जाते हैं, पर तभी स्नेक आ जाता है जिसको देख दोनों वैन में छिप जाते हैं और स्नेक दोनों के स्मेल से वैन के पास आ जाता है, लेकिन उसे कोई भी नहीं मिलता, जिससे वो यहाँ से चला जाता है।
स्नेक के जाने के बाद लियांग अयन से कहता है, मैंने जो तुम्हारे लिए टॉय लाया था वो मुझे दो। टॉय को लेकर लियांग वैन से उसे बाहर फेंकता है, जिससे वो पता लगा पाया कि स्नेक है कि चला गया। लेकिन तभी स्नेक टॉय की आवाज सुनकर वहाँ पे आ जाता है। ये देख लियांग डर जाता है और तुरंत वैन को स्टार्ट कर देता है और वहाँ से बाहर निकलता है। वैन को बाहर जाते हुए देख स्नेक उसका पीछा करता है और उसके ऊपर अटैक कर देता है, जिससे वैन अंदर ही फंस जाती है और स्नेक दोनों को मारने के लिए जाता है। पर तभी हम गोरिल्ले को देखते हैं जो पिंजड़े से बाहर निकलकर बहुत तेजी से दहाड़ता है, जिसकी आवाज सुनकर स्नेक गोरिल्ले की तरफ जाता है, जिससे लियांग और अयन बच जाते हैं और तुरंत वैन से बाहर निकलकर सेफ्टी रूम की तरफ जाते हैं। लेकिन जाते वक्त शिप का फ्लोर टूटा होता है, जिससे लियांग अयन को बचाकर धीरे धीरे आगे बढ़ता है। पर तभी अयन स्नेक को देखकर डर जाती है, जिससे लियांग फ्लोर से नीचे गिर जाता है। ये देख अयन रोने लगती है। तभी हम नीचे लियांग को देखते हैं जिसे कुछ भी नहीं होता और वो बचकर नीचे से ऊपर फ्लोर पे आ जाता है। इसके बाद हम सेफ्टी रूम को देखते हैं जिसके अंदर के सभी लोग बहुत डरे होते हैं। पर तभी लियांग और अयन वहाँ पर आते हैं और लियांग सभी से कहता है प्लीज सेफ्टी रूम के दरवाजे को ओपन करो। ये देख वोंग अपने फ्रेंड को अंदर लाने के लिए जाता है, पर तभी मिस्टर वो उसके ऊपर फायर कर देते हैं। ये देख वोंग डर जाता है और रुक जाता है और वो वोंग से कहता है तुम पागल हो गए हो, चलो ठीक है, पहले तुम अपनी जान मुझसे बचाओ फिर तुम उन दोनों को बचाना। ये बोल वो उसे मारने लगता है। तभी एक लड़की वोंग को बचाती है और मिस्टर वू से कहती है अगर ये बात मुझे पहले पता होता कि आप इतने बुरे तो मैं इस शिप पर आती ही नहीं। ये बात सुन वो लड़की को मारने के लिए जाता है, लेकिन वोंग मिस्टर वू को शांत करता है और इसे बचा लेता है, क्योंकि वोंग इस लड़की से प्यार करता है। बाहर हम लियांग को देखते जो सभी से कहता है डोर को ओपन करो, लेकिन सब उसकी बात नहीं सुनते। पर तभी स्नेक आ जाता है और सेफ्टी रूम के ऊपर हमला करने लगता है, जिससे सभी लोग डर जाते हैं और स्नेक सेफ्टी रूम के ग्लास को तोड़ देता है। ये देख सभी लोग डर जाते हैं और मिस्टर वो कैप्टन से कहता है तुमने कहा था कि ये ग्लास बुलेट प्रूफ ग्लास है, लेकिन स्नेक इस ग्लास को तोड़ दिया। तभी वो स्नेक को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए एक लड़की को पकड़कर बाहर करता है, जिससे स्नेक उससे खाकर शांत हो जाए। ये देख लेडी का हस्बैंड मिस्टर वू के गन को ले लेता है और उससे कहता है अगर तुमने ऐसा किया तो मैं तुम्हें मार दूंगा। लेकिन तभी वू के आदमी उसके लेडी के ऊपर गन रख देते हैं, जिससे वो मिस्टर वू को छोड़ देता है और लेडी के हस्बैंड को मारने लगता है। तभी प्रोफेसर वू से कहता है अब मुझे नहीं लगता कि अब ये सेफ जगह है, अगर हम सब यहाँ पर रुके तो हम मर सकते हैं, हम सभी को यहाँ से बाहर चलना चाहिए, मे बी हम बच जाएं। ये बात सुन वो सभी से कहता है तुम लोग यहीं पर रहो, मैं बाहर जाऊंगा। तभी शिप का कैप्टन कहता है अगर तुमने ऐसा किया तो हम रेस्क्यू टीम को नहीं बुलाएंगे। ये बात सुन वो रुक जाता है। तभी प्रोफेसर वू से कहता है अगर हम शिप में म्यूजिक चालू कर दे तो स्नेक उसके वाइब्रेशन से यहाँ से भाग जाएंगे और हम बचकर यहाँ से लाइफ बोट के पास जा सकते हैं। ये बात सुन शिप का कैप्टन तुरंत शिप में म्यूजिक प्ले कर देता है, जिससे पूरे शिप में म्यूजिक बजने लगता है। दूसरी तरफ हम लियांग को देखते हैं, जब वो अपने पीछे देखता है तो स्नेक उसे काट लिया होता है। अब धीरे धीरे स्नेक का जहर उसके बॉडी में फैल रहा था, लेकिन वो इस बात को इग्नोर करके अयन को बचाने के लिए लेकर जाता है। इधर हम पूल को देखते हैं जिसमें सभी लोग मरे पड़े होते हैं और पूरे शिप में बस डेथ बॉडी ही फैली होती है। इसके बाद हम सेफ्टी रूम को देखते हैं जिसके अंदर से सभी लोग बाहर निकलते हैं, पर तभी वहाँ पर स्नेक आ जाता है और सब तुरंत सेफ्टी रूम में भागते हैं। लेकिन स्नेक एक लेडी को पकड़कर उसे मार देता है। लेकिन अब स्नेक सेफ्टी रूम के गिलास को तोड़ने लगता है। ये देख सब बाहर आ जाते हैं, लेकिन दूसरा शिप का कैप्टन नहीं आ पाता, जिससे स्नेक उसे सेफ्टी रूम में ही मार देता है। फिर हम लियांग को देखते हैं जो स्नेक से बचकर ऊपर वाले सेक्शन में जा रहा होता है। तभी गोरिल्ला तेजी से दहाड़ता है, जिसकी आवाज सुन दोनों रुक जाते हैं और अयन लियांग को गोरिल्ला की तरफ लेकर जाती है, जहाँ पर हम गोरिल्ले को देखते हैं जो शिप के अंदर तोड़फोड़ कर रहा होता है।
ऐसा करते हुए देख वो के आदमी उसके ऊपर फायर कर देते हैं, जिससे गोरिल्ला बहुत गुस्सा हो जाता है और शिप के ऊपर वाले सेक्शन में जाता है और सभी पैसेंजर्स भी ऊपर जाते हैं। तभी अयन गोरिल्ला को देखकर उसके पास जाती है, जहाँ पर गोरिल्ला बहुत गुस्से में होता है, लेकिन वो अयन को कुछ भी नहीं करता। लेकिन हम लियांग को देखते हैं जो बहुत परेशान होता है। वो सोचता है गोरिल्ला अयन के ऊपर अटैक न कर दे, क्योंकि गोरिल्ला पहले से बहुत ही बड़ा हो गया था। तभी अयन गोरिल्ले को एप्पल देती है खाने के लिए, जिससे वो पूरी तरह से शांत हो जाता है। पर तभी हम देखते हैं स्नेक अब ऊपर आ जाता है, जिसे देख गोरिल्ला बहुत गुस्सा आ जाता है और स्नेक की तरफ जाता है और अब स्नेक और गोरिल्ले में बहुत जोरों की लड़ाई होने लगती है। दूसरी तरफ हम केमिकल के टैंक को देखते हैं जिसमें से केमिकल गिर रहा होता है। दरअसल ये केमिकल वही होता है जो मूवी की शुरुआत में वर्कर समुद्र में डाल रहे थे। तभी केमिकल को देख प्रोफेसर सभी लोग से बताता है इस केमिकल की वजह से ही पानी में इतना पॉल्यूशन बढ़ा है और इतने स्नेक पैदा हुए हैं। और मिस्टर वू ही वो इंसान है जो केमिकल पानी में मिला रहे थे, जिससे रास्ता पूरा क्लियर रहे और जानवरों को ट्रांसपोर्ट करके उससे बेचकर पैसा कमा सके। ये बात सुन मिस्टर वू हंसने लगता है, पर तभी स्नेक गोरिल्ले को हराकर दूर फेंक देता है, जिससे बड़े बड़े पाइप गोरिल्ले के ऊपर गिर जाते हैं, जिससे वो फिर से खड़ा नहीं हो पाता। तभी स्नेक वू और उसके आदमी के ऊपर अटैक करने के लिए आता है। ये देख वू और उसके आदमी स्नेक के ऊपर फायर करने लगते हैं, लेकिन स्नेक को कुछ भी नहीं होता और वो एक एक करके वू के आदमियों को मारने लगता है। पर तभी स्नेक के टेल से वू को लग जाती है, जिससे वो दूर गिरकर बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ हम अयन को देखते हैं जो गोरिल्ले को उठाने के लिए जाती है। ऐसा करते हुए देख सभी लोग गोरिल्ले को उठाने के लिए जाते हैं पर उठा नहीं पाते। लेकिन तभी स्नेक लियांग और बाकी सभी के ऊपर अटैक करने के लिए आता है। उसी वक्त गोरिल्ला उठता है और स्नेक को बहुत बुरी तरह से मारने लगता है और उसे मारकर दूर करके गिर जाता है, क्योंकि स्नेक का जहर उसकी बॉडी के अंदर पूरी तरह से फैल गया होता है, जिससे गोरिल्ला मर जाता है। ये देख अयन रोने लगती है और लियांग भी, क्योंकि लियांग उसे बच्चे की तरह पालकर इतना बड़ा किया होता है। और ये देख सभी लोग बहुत उदास हो जाते हैं, मगर अब बहुत कम ही लोग बचे होते हैं। तभी स्नेक फिर से वापस आ जाता है और एक आदमी को खड़ा ही निकल जाता है। ये देख लेडी का हस्बैंड उसे मारने के लिए जाता है, लेकिन स्नेक उसके ऊपर अटैक कर अपने मुंह में ले लेता है। ऐसा देख उसकी वाइफ रोने लगती है। तभी स्नेक उसे फेंकता है जो ऑयल टैंक के पास जाकर गिरता है और अब वो सोचता है कि मैं स्नेक को जलाकर मारूंगा, जिससे वो ऑयल टैंक को स्नेक के पास ले जाकर ब्लास्ट कर देता है, जिससे स्नेक बचकर बेहोश हो जाता है, लेकिन लेडी का हस्बैंड मर जाता है। दूसरी तरफ हम मिस्टर वू को देखते हैं, जब उसे होश आता है तो वो तुरंत लाइफ बोट के पास जाता है और सभी लोगों से कहता है शिप पर आओ और एंजॉय करो, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। और वो शिप के कैप्टन से कहता है जल्दी लाइफ बोट को पानी में उतारो, लेकिन वो उसकी बातें नहीं मानता। ये देख वोंग उसके ऊपर फायर कर देता है, पर तभी वहाँ पर स्नेक आता है जो मिस्टर वू को एक ही बार में निगल जाता है। ये देख कैप्टन सारे लोगों से लाइफ बोट में बैठने को कहता है। तभी हम प्रोफेसर को देखते हैं जिसकी लेडी को स्नेक काट लिया होता है और उसको अपना पास्ट याद आ जाता है। ये देख प्रोफेसर बहुत खुश हो जाता है। तभी लियांग प्रोफेसर के पास आता है उन्हें लेकर जाने के लिए, लेकिन वो लियांग से कहते हैं जाओ और अपने बेटी को बचाओ, क्योंकि अब हम दोनों मर ही जाएंगे क्योंकि हमें स्नेक काट लिया है। जिससे ये दोनों शिप पर ही रुक जाते हैं और लियांग लाइफ बोट से नीचे आ जाता है। तभी शिप में ऑयल टैंक से बहुत जोरों का ब्लास्ट होता है, जिससे अब स्नेक भी मर जाता है और पूरा शिप खत्म हो जाता है। इसके बाद हम लाइफ बोट को देखते हैं जो आगे नहीं जा रहा होता है। जब कैप्टन ये देख उसे चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि बोट के इंजन में कुछ फंसा है, जिससे वो उसे ठीक करने के लिए पानी के अंदर जाने के लिए जाते हैं। तभी बोंग कैप्टन से कहता है अगर आपको कुछ हो गया तो हम घर नहीं पहुंच पाएंगे। ये बात सुन लियांग पानी के अंदर जाता है बोट के इंजन को ठीक करने के लिए, क्योंकि अब स्नेक का जहर उसकी बॉडी के अंदर फैल गया होता है। तभी को भी ये बात पता चल जाती है कि उसे स्नेक काट लिया है और ये बात वो सभी से बताने के लिए जाता है, लेकिन लियांग उसे रोकता है और वो पानी में जाने से पहले अयन से कहता है मैं पानी में जा रहा हूँ बोट को ठीक करने के लिए, और वो पानी के अंदर जाकर उसे ठीक करता है और सांस लेने के लिए ऊपर आता है। तभी लियांग के वाइफ का फोन आता है तो वो अपने वाइफ से कहता है मुझे माफ कर देना, मैंने तुम्हें बहुत हर्ट किया है। तभी अयन लियांग को अपना ड्राइंग दिखाती है जिसमें वो गोरिल्ला और अपने फैमिली को बनाई होती है। ये देख लियांग फिर से बोट को ठीक करने के लिए जाता है और वो बोट को ठीक करके पानी में डूब जाता है। बाहर हम अयन को देखते हैं जो बहुत रो रही होती है क्योंकि उसे पता होता है कि अब मेरे पापा नहीं आएंगे, और हम लियांग को देखते हैं जो पानी में ही मर जाता है। और इसी सीन से मूवी खत्म हो जाती है। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तब तक के लिए guys bye bye, tata, take care.